एक ऐसी दुनिया जहां सेंचुरीज पहले धरती के ऊपर ही एक ऐसी रिफ्ट ओपन हुई थी जिससे डायमेंशनल बीस्ट यानी मॉन्स्टर्स ने प्लेनेट पे हमला करना शुरू कर दिया था और इंसानियत को एक बहुत ही बड़े खतरे में ला दिया था। लेकिन अवेकन वॉरियर्स ही थे जो इस दुनिया को सुरक्षित रख सकते हैं। ये कहानी ये टियन की है जिसने बचपन में ही अपने पेरेंट्स को खो दिया था और अब उसे ही उसके सिस्टर का ध्यान रखना था और इसके लिए उसे चाहिए पावर और टैलेंट।
तो इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि ये तियान अपनी एबिलिटी को एक्टिवेट करता है ताकि वो दूर से ही यूएलिंग के स्टेटस विंडो देख पाए। एंड फिर वो उसकी तरफ घूरता हुआ देखता है कि उसका cultivation talent literally apex tier का था और स्वॉर्ड टैलेंट मिड टायर का, स्पीड टैलेंट लो टायर का। एंड ये तियान ये देखता सोचने लगता है, मुझे बिल्कुल भी लगा नहीं था कि यूएलिंग इतने कम टाइम में अपने कल्टीवेशन टैलेंट को हाई टायर से अपेक्स टायर तक पहुंचा लेगी। लेकिन इतनी तो एक बात पक्का है, इस चीज का रिश्ता उस ट्रेशर के साथ है जो मैंने लेक ऑफ डेथ पे देखा था। एंड फिर वो अपने चेहरे पे इम्प्रेस होता हुआ यूएलिंग को देखता हुआ कहता है, क्या बवाल लड़की है। पर यूएलिंग जो कि ये तियान की उसकी तरफ लगातार देखने से शर्मा गई थी, उसे पकड़ते हुए बताती कहती है, हे क्या तुम्हें पता नहीं है एक लड़की की तरफ लगातार ऐसे देखना कितना रूड होता है। जिस पे ये ध्यान भी उसे बताता है, आ, माफ करना मेरा ध्यान थोड़ा सा भटक गया था। आई मैंने इतनी बड़ी बड़ी वजहों के सामने किसका ध्यान न भटके, जरा अपनी ओर ही देख लो। पर यूएलिंग उस बात को जाने देती है क्योंकि इतने टाइम बाद मिलने के बाद आखिर वो उससे बहसेगी तो फिर फायदा क्या था। एंड फिर वो चलती चलती उसे बताती है, चलो अभी भी थोड़ी रोशनी है तो क्या तुम साथ में थोड़ी सी सैर करने के लिए चलना चाहोगे। जिस पर ये ध्यान भी मुस्कुराता हुआ हाँ करता है क्योंकि वो भी कुछ गप्पे यूएलिंग के साथ लड़ाना चाहता था। एंड चलते हुए यूएलिंग उससे पूछती है कि उसने सुना था कि लिन चाहता था कि लिन फैमिली ये तियान का इन्फ्लुएंस बढ़ाने में उसकी मदद करने वाली थी। एंड वो जानना चाहती थी कि ये तियान के इस बारे में क्या ख्याल थे। बट वो साफ साफ बताता है कि वो इन चीजों में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था क्योंकि ये फालतू काम उसके और भी शक्तिशाली बनने में काफी दखल लड़ाएंगे। एंड फिर यूएलिंग ये तियान से पूछती है, ओ अच्छा जी ऐसी बात है, तो फिर तुम्हारा आगे क्या करने का प्लान है, अकेले कल्टीवेट करने का? बट ये तियान उसे बताता है, मैं इस जगह को छोड़ने का प्लान कर रहा हूँ और अब यहाँ से मैं चला जाऊंगा डेमन सी बेस में। और उसके वहाँ से जाने के बाद सुनकर ही यूएलिंग एकदम शांत हो जाती है, जिसपे ये तियान भी उसे मुड़कर पूछता है, क्या हुआ, जकदम क्यों रुक गए? एंड भले ही यूएलिंग वजह कुछ नहीं बताती बट हम साफ साफ देख पाते हैं कि भाभी नाराज हो गई थी। <clears throat> I mean यूएलिंग सैड हो गई थी कि ये तियान अभी तो आया था और अभी इस जगह को भी छोड़कर चला जाएगा। एंड अगर ऐसा हुआ तो उनका फिर से मिलना कितना ज्यादा मुश्किल हो जाएगा, इतना वो जानती थी। पर उसके ख्यालों से उसे ये तियान जगाता हुआ पूछता है, तुम आखिर रुक क्यों गई हो, भला तुम्हारा ही आइडिया था ना एक वॉक पे चलने का, तो फटाफट आ जाओ। एंड वो भी ऐसा ही करती है। एंड वो दोनों अपने साथ में वॉक को एंजॉय करते हैं। एंड फिर रात के वक्त घर पर हम देखते हैं कि यही अपने भाई से मिलकर एकदम चिपकी हुई थी एंड बहुत ही ज्यादा खुश थी। परंतु ये तियान उसे समझाता बताता है, ये यू अब तुम इतनी बड़ी हो चुकी हो पर फिर भी इतना चिपका चिपकी करती हो, जब हम मिलते हैं तुम्हें और भी एक लेडी की तरह बिहेव करना चाहिए। एंड अब शर्माती वो बताती है कि वो तो बस बहुत ही खुश थी क्योंकि उसने ऑलरेडी अपने भाई को काफी मिस किया था। एंड फिर ये ध्यान बाकियों का शुक्रिया करता है ये यू को यहाँ पर लाने का एंड उसका हमेशा ध्यान रखने का। एंड वहीं पीछे मौजूद थे यूएलिंग एंड वो एल्फ गर्ल। एंड यूएलिंग उसे कहती है, शायू एल्डर जोंग को ऑफिस में बुलाओ, मैं उनसे कुछ बात डिस्कस करना चाहती हूँ। एंड शायू भी समझती है ऐसा करने चली जाती है। एंड फिर हम उसे देखते हैं ऑफिस में जहाँ पर वो एल्डर जोंग उसे कह रहा था,
बस आपका यह फैसला पक्का है ना?
जिसपे यूलिंग उसे बताती है, जी हाँ, और बाकी सारा काम मैं आप पर छोड़ती हूँ। एंड यहाँ पर हमें पता चलता है कि येलिंग ने यहाँ से आगे ये तियान के साथ जाने का डिसाइड कर लिया था। एंड फिर अगले सुबह हम सभी को बाहर देखते हैं एंड वो बुढ़ा एल्डर भी ये तियान को बता रहा था,
ब्रदर ये अगर आप रुकते हैं तो आप अपना बहुत बड़ा नाम बना पाएंगे और आप अपनी एक बहुत बड़ी ये फैमिली बना पाएंगे।
पर ये तियान बताता है कि इसकी कोई भी जरूरत नहीं थी। एंड साथ ही साथ उसे दी गई कार के लिए वो उन्हें शुक्रिया करता बताता है और साथ ही साथ इस बहुत ही ज्यादा तगड़ी कार के लिए शुक्रिया यार, ये मेरे बहुत ही ज्यादा काम आने वाली है। एंड नीचे हम देखते हैं ये को जो लिटिल जिन के साथ खेल रही थी। एंड वो बूढ़ा एल्डर भी ये देखता बताता है,
एक जवान हीरो जिसके काफी बड़े ऊंचे सपने हैं, मुझे ये बातें काफी अच्छी लगती हैं। अगर मैं कुछ साल और जवान होता तो मैं बेशक आपके साथ आता।
एंड लीडर भी ये ध्यान से पूछता है,
वैसे ब्रदर ये पावलियन मास्टर यूलिंग तो आपकी दोस्त थी ना, परंतु इतनी अच्छी दोस्त होने के बावजूद भी वो आपको अलविदा करने नहीं आए।
जो देख ये ध्यान भी डिसाइड करता है कि अगर यही बात है तो वो उससे बिना अलविदा करे ही निकल जाएगा। एंड फिर वो सभी को अलविदा करने लगता है। एंड लीडर भी यही को अच्छे से ट्रेन होने को कहता है, क्योंकि क्यों नहीं, वो उसका मास्टर जो था। पर तभी वहां पर एक बहुत ही सेक्सी और थिक सूट से बाहर निकलती आती है यूलिंग, जो कि ये ध्यान को वेट करने को कहती है। एंड ये झलक देखता मैं समझ सकता हूँ कि उसे तैयार होने में टाइम क्यों लगा। एंड पीछे से भागती भागती शायू भी आती है। तो यहाँ पर एक जोड़ी आ चुकी थी, ब्यूटी एंड क्यूटी। ओके मैं कुछ ज्यादा नहीं बोल रहा। <clears throat> एनीवेज वो आती सीधी जाकर बैठ जाती है ड्राइवर वाली सीट के पास। एंड ये तियान को कहती है, क्या हुआ, मुझे घूर क्यों रहे हो, फटाफट अंदर आकर बैठो अब। पर ये तियान उससे पूछता है, जिसपे यूलिंग बताती है, बेशक इसलिए तो मैं कार में बैठी हूँ।
अच्छा तो तुम भी आ रही हो?
एंड हंसते हुए ये तियान भी इस बात को समझ जाता है। एंड मुड़ता बाकी दो पैसेंजर्स को कहता है, तो ठीक है ये यू और शाओयू तुम दोनों पिछली सीट पे बैठ जाओ। लिटरली भाई तुम्हारे पास अभी तीन लड़कियां मैनेज करने को। एंड फिर बैठा हुआ ये तियान यूलिंग से पूछता है,
तो तुमने जगता में हमारे साथ डेमन सी बेस में आने का क्यों डिसाइड कर लिया?
बट वो बताती है कि वो बस जाना चाहती है एंड इसकी कोई खास वजह नहीं है। जो देख हंसता हुआ ये तियान कहता है,
अगर तुम बस मेरे साथ एक कमाल के एडवेंचर पर जाना चाहती हो तो तुम चुपचाप कह सकती थी, शर्माने की क्या जरूरत।
पर यूलिंग चिल्लाती बताती है, मैंने कहा ना मुझे भी बस वहीं पर जाना था और इस चीज का तुम्हारे साथ कोई भी रिश्ता नहीं है, मैं बस इसलिए बैठी हूँ क्योंकि कार में आसानी होगी, ठीक है ना। एंड अब ये तियान भी बस हाँ में हाँ मिला देता है एंड वो भी उन्हें लास्ट गुड बाय करता है।
तो फिर अलविदा एल्डरलेन और कैप्टन गिलवुल्फ।
एंड एल्डरलेन भी बताता है,
इस लौंडे का भविष्य बहुत ही खतरनाक होने वाला है और बहुत ही धांसू भी।
और साथ ही साथ अपने मन में वो अलविदा करता है उस जगह को जहाँ पर वो जमा पला बड़ा और शक्तिशाली हुआ था। अलविदा लनाई बेस। और अब यहीं से उसकी जर्नी की एक नई शुरुआत शुरू होती है, जहाँ पर नई जगह पर नए अपोनेंट्स, नए मॉन्स्टर्स, नया रोमांस और उसे नई ताकतें तक मिलने वाली है। एंड क्योंकि चैप्टर इतना ही आया था तो ऑफकोर्स वीडियो भी इतनी ही होगी। बट अगर आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई है तो आप हमें सुपर थैंक्स करके सपोर्ट कर सकते हैं। एंड अगर आप हमारी वीडियोस का एक दिन अर्ली एक्सेस पाना चाहते हैं तो आप मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वरना तो वेल आपकी मर्जी है। पर यस यार सपोर्ट करोगे तो फायदा होगा हमारा भी और शायद आपका भी। So anyways for now bye, goodbye, sayonara, जाना।